हिंदुस्तान की बेटी माधुरी कलाल। राष्ट्रवाद में आज बात उस तबाही की जो दुनिया को बर्बाद कर सकती है, जो एटॉमिक वॉर करा सकती है। आज हम बताएंगे कि यूक्रेन को आखिर क्यों सबसे बड़ी मदद की उम्मीद भारत से है, क्यों यूक्रेन के प्रधानमंत्री मोदी से मिन्नतें कर रहे हैं कि वो उसे बचा ले, क्या है पुतिन की सीक्रेट डील और क्यों अमेरिका खामोश है। लेकिन उससे पहले फटाफट अंदाज में 50 बड़ी खबरें। यूक्रेन संकट के बीच पीएम मोदी की बड़ी बैठक। बैठक में गृहमंत्री, रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री और एनएसए डोभाल रहे मौजूद। यूक्रेन संकट पर पुतिन से बात कर सकते हैं पीएम मोदी। सूत्रों के हवाले से खबर, रूसी राष्ट्रपति पुतिन से फोन पर बात कर सकते हैं पीएम मोदी। यूक्रेन की राजधानी कीव में रूसी हमलों से दहशत। रूस ने कीव के पावर प्लांट को बुरी तरह से तहस नहस कर दिया है। रूस यूक्रेन की जंग से जुड़ी एक्सक्लूसिव तस्वीरें। रूसी हेलीकॉप्टर्स पर यूक्रेन ने बरसाई मिसाइल, बचने के लिए फ्लेयर्स भी छोड़ रहे हैं रूसी चॉपर्स। यूक्रेन पर लगातार मिसाइलें और बम दाग रहा है रूस। 70 सैन्य अड्डे तबाह करने का दावा, 11 एयरफील्ड भी किए बर्बाद, 42 यूक्रेनियन सैनिकों का सरेंडर। इधर यूक्रेन के रिहायशी इलाके में रूस का हवाई हमला, रूसी सैनिकों के हमले से लोगों में अफरा तफरी का माहौल। यूक्रेन के दूसरे बड़े शहर खार्कोव में रूसी टैंक पर हमला, रूसी सेना के सैनिक को भी मार गिराया। यूक्रेन के कई शहरों में भयावह मिसाइल अटैक, राजधानी कीव और सीमा के पास खार्कोव शहर में भारी तबाही। यूक्रेन पर रूस ने किए तेज हमले, राजधानी कीव समेत सीमा से लगे शहरों पर Mi-17 helicopter से हमला। रूस और यूक्रेन युद्ध से जुड़ी एक्सक्लूसिव तस्वीरें। रूसी हमले का जवाब देते दिखे यूक्रेन के जेट्स, यूक्रेन और रूसी एयरक्राफ्ट दिखे आमने सामने। राजधानी कीव के पास यूक्रेन का मिलिट्री विमान क्रैश, हादसे के वक्त विमान में सवार थे 14 सैनिक। यूक्रेन की राजधानी कीव में घुसी रूसी सेना, दोनों देशों के फाइटर जेट्स के बीच जंग। राजधानी कीव में रूस और यूक्रेन के बीच भयंकर वॉर। यूक्रेन के खेरसोन में रूसी सेना की तैयारी के साथ घुसी, यूक्रेनी मीडिया ने जारी की सीसीटीवी फुटेज। यूक्रेन के 2 सैनिकों ने किया सरेंडर, रूसी सेना के सामने यूक्रेन के 2 सैनिकों का सरेंडर दिखा। रूसी हमले से यूक्रेन में भारी तबाही, यूक्रेन की राजधानी कीव पर भारी बमबारी, कई जगहों से धुएं के गुबार भी देखे गए। यूक्रेन के एयरबेस को तबाह कर रहा है रूस, कीव में होस्टोमल एयरपोर्ट को तबाह किया। रूस के सैकड़ों टैंक यूक्रेन की सीमा में घुसे, वीडियो में रूस के टैंक यूक्रेन के शहरों की तरफ बढ़ते हुए। रूस ने यूक्रेन के रिहायशी इलाकों का किया रुख, ओडेशा के बाद खेरसन के रास्ते कीव की तरफ भी बढ़े टैंक। यूक्रेन की राजधानी कीव में एक और बड़ा धमाका, यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय की इमारत से निकलता दिखा धुआं।
टैंक, ढेर सारे हथियारों और जेड मार्क के ट्रकों के साथ यूक्रेन में दाखिल हुई रूसी सेना, सामने आई तस्वीरें। यूक्रेन पर अटैक का नया वीडियो आया सामने, बमबाजी में बुरी तरह अपार्टमेंट तहस नहस होता दिखा। ज़ी हिंदुस्तान के पास एक्सक्लूसिव तस्वीरें। यूक्रेन के ओडेसा में रूसी झंडा फहराया गया, रूसी फौज ने ओडेसा इलाके पर कब्जा भी कर लिया। यूक्रेन पर हमले के बीच नाटो की बड़ी चेतावनी, कहा रूस को हमले की कीमत चुकानी होगी, नाटो यूक्रेन के साथ खड़ा है। नाटो महासचिव ने कहा यूक्रेन को रूस से बचाने के लिए जो भी जरूरी होगा वो किया जाएगा, आगे की स्थिति पर विचार करने के लिए शुक्रवार को करेंगे बैठक। रूस यूक्रेन युद्ध के बीच चीन की भी एंट्री, विश्व युद्ध के लिए रूस को उकसाने में जुटा चीन, कहा हर तरह के हमले के लिए सक्षम है रूस, रूस को सैन्य सहायता की जरूरत नहीं। युद्ध के बीच रूस को उकसाने में जुटा है पाकिस्तान, अमेरिका के खिलाफ रूस के साथ खड़ा दिखा है पाकिस्तान। यूक्रेन पर हमले पर समर्थन में पुतिन से मिले इमरान खान, मॉस्को में हुई रूसी राष्ट्रपति पुतिन और पाक पीएम इमरान की मुलाकात। यूक्रेन के समर्थन में आया ब्रिटेन, ब्रिटेन ने कहा यूक्रेन की हर मदद करेंगे, रूस तानाशाही पर उतर आया है। रूसी हमले के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की का बड़ा बयान, कहा रूस के आगे नहीं झुकेगा यूक्रेन, हमले का देंगे मुंहतोड़ जवाब। रूस को जवाब देने के लिए जंग लड़ेंगे यूक्रेन के आम नागरिक भी, पूर्व सैनिकों को भी जंग में भेजने की तैयारी। यूक्रेन के राष्ट्रपति की वैश्विक नेताओं से अपील, हथियार देकर रूस से लड़ने में मदद करें। यूक्रेन ने 2 रूसी सैनिकों को बंधक बनाया, युद्ध के बीच रूसी सैनिकों को बंधक बनाया गया, तस्वीरें आई सामने। यूक्रेन के रक्षा मंत्री का बहुत बड़ा आरोप, कहा दूसरे देश भी कर रहे हैं हमले, रूस के साथ कई और देश भी कर रहे हैं हमले। बमबाजी से घिरे यूक्रेन के सैनिक का वीडियो संदेश, सैनिक ने अपने माता पिता को भेजा वीडियो में रोते हुए कहा mom dad I love you. युद्ध के बीच यूक्रेन में भारी अफरा तफरी, सुपरमार्केट के बाहर लोगों का भारी हुजूम उमड़ा, रोजमर्रा की चीजें खरीदने में जुटे लोग। इधर यूक्रेन की राजधानी कीव में मची अफरा तफरी, सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर जमा हुई लोगों की भारी भीड़, कीव से बाहर निकलने में लगी होड़। यूक्रेन पर फिर किया गया मिसाइल अटैक, कीव में मौजूद अधिकारियों ने दी जानकारी, मिसाइल अटैक से पूरा इलाका तबाह। यूक्रेन की राजधानी कीव में भीषण ट्रैफिक जाम, राजधानी से जल्द से जल्द निकलने की होड़। यूक्रेन की राजधानी कीव में फंसे हैं कई भारतीय छात्र, मदद के लिए भारतीय दूतावास के बाहर जुटा छात्रों का हुजूम। यूक्रेन में जुटा है भारतीय दूतावास, कीव के एक स्कूल में 200 से ज्यादा भारतीय छात्रों को इकट्ठा किया गया। रूस ने यूक्रेन का वेयरहाउस भी उड़ा दिया, मिसाइल हमले में ओडिशा में वेयरहाउस उड़ाया गया, हमले से यूक्रेन में भारी तबाही। रूस के हमले के बाद यूक्रेन में भारी तबाही, कई इमारतें हुई जमींदोज, एयर स्ट्राइक से हुआ भारी नुकसान। यूक्रेन के खेरसान में टोर M2 anti aircraft missile देखने के बाद दहशत, एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल पर रूसी सेना का चिन्ह Z देखा गया।
रूसी हमले में डोनबास में यूक्रेन का वॉर रूम तबाह, स्ट्राइक में स्पेशल ऑपरेशन हेडक्वार्टर ध्वस्त हुआ। रूस और यूक्रेन जंग में रूस के 50 सैनिक हुए ढेर, यूक्रेन ने किया दावा, युद्ध टैंकों को नुकसान पहुंचाने की खबर। यूक्रेन के जवाबी हमले से बौखलाए रूस, 50 सैनिकों की मौत का बदला लेने का ऐलान भी किया। यूक्रेन के रिहायशी इलाकों में होगा बड़ा हमला। रूस की सीमा पर पहुंची यूक्रेन की आर्मी, रूस को करारा जवाब देने के लिए यूक्रेन ने तैनात किए टैंक। यूक्रेन में रिहायशी इलाकों में रूस का हमला, रूसी बम धमाके में कई जगहों पर पुल टूटे, कई अपार्टमेंट्स को भी रूसी मिसाइल ने निशाना बनाया। यूक्रेन का एयर डिफेंस सिस्टम भी तबाह, रूसी एयरफोर्स के हमले में एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह कर दिया गया। यूक्रेन के हथियार डिपो पर रूस का बड़ा हमला, यूक्रेन के चेरकेसी में जबरदस्त धमाका। रूसी हमले में यूक्रेन का एक और वेयरहाउस तबाह, कालिनोवा में यूक्रेन का आर्म्स डिपो हुआ बर्बाद। यूक्रेन की राजधानी कीव पर यह कयामत की रात है। अगर नाटो देशों ने बड़बोले बयानों के अलावा कुछ ठोस नहीं किया तो आज रात पुतिन की टैंक सेना कीव पर कब्जा कर लेगी। मैं हिंदुस्तान की बेटी world war 3 की आज पूरी पिक्चर आपको दिखाऊंगी, कैसे पुतिन के हिटलर शाही के आगे अमेरिका के हाथ पैर फूल गए हैं और बड़ी बड़ी हांकने वाले बाइडेन ने यूक्रेन की मदद नहीं की। पुतिन के जंगी तेवरों को देखकर नाटो देशों का दिमाग सन्न हो गया है। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी सिर्फ गीदड़ भपकी दे रहे हैं या फिर रूस की अर्थव्यवस्था की तबाही का डर दिखा रहे हैं। मैं हिंदुस्तान की बेटी आज इस सीक्रेट फाइल का सच आपको बताती हूं, जिसमें पुतिन ने दस्तखत कर पूरी दुनिया की जुबान बंद कर दी, जिसमें रूसी सेना को असीमित ताकत दे दी कि वो किसी भी दुश्मन पर बड़े से बड़ा प्रहार कर सके।
Да, сын на работе, я одна, куда?
कीव पर आई कयामत, पुतिन की मिसाइलें गरजी, यूक्रेन में आग बरसी।
यूएस की गद्दारी, रूस करे बमबारी। 91 का बदला 22 में पूरा। सुबह का सूरज उगते ही यूक्रेन का आसमान धुआं धुआं होने लगा। रूसी विमान आसमान से शोले बरसाने लगे और पुतिन की मिसाइलें महातबाही का अलार्म बजाने लगी। रूस ने कीव और उसके आसपास 30 मिसाइलों से हमला किया। 48 घंटे बाद यूक्रेन का मिटेगा निशान। 22 में वर्ल्ड वार, नया हिटलर तैयार। पुतिन का माथा ठनका हुआ है। 91 में सोवियत संघ के विघटन का दर्द पुतिन अभी भूले नहीं हैं। उस वक्त पुतिन पूर्वी जर्मनी में सोवियत संघ के जासूस थे। 31 साल बाद पुतिन ने बदला लेने के लिए अमेरिका के पिट्ठू यूक्रेन का नामो निशान मिटाने की ठान ली है। रूस ने यूक्रेन को 3 तरफ से घेर लिया है। एक तरफ क्रीमिया है जहां रूस पहले ही कब्जा कर चुका है, जबकि दूसरी तरफ बेलारूस में रूसी फौजें सुरक्षा के नाम पर पहले ही मौजूद हैं। यूक्रेन के लुहांस्क और डोनेट्स्क को रूस पहले ही स्वतंत्र देश घोषित कर चुका है। ऐसे में अगर कोई नाटो देश या खुद अमेरिका यूक्रेन की मदद के लिए आना चाहता है तो उसे पोलैंड के रास्ते आना होगा, जबकि ब्लैक सी में अपने दर्जनों युद्धपोत उतारकर पुतिन ने पहले ही समंदर से दुश्मनों के घुसने का रास्ता सील कर दिया है। लेकिन नाटो और अमेरिकी देशों के सामने मुश्किलें हैं कि वो पोलैंड के रास्ते अगर आते हैं तो फिर रूस का S-400 defence system उनके फाइटर जेट को पलक झपकते मार गिराएगा। सीक्रेट फाइल पर पुतिन के साइन, तबाही के ट्रिगर पर हिटलर का हाथ। रूस अगले 48 से 72 घंटे में यूक्रेन को खल्लास करने का प्लान बनाकर जंग में कूदा है। यूक्रेन के सामने मुश्किल यह है कि अमेरिका और नाटो की मदद के बिना वो ज्यादा दिनों तक रूस से जंग नहीं लड़ सकता। अब सवाल उठता है कि अमेरिका क्यों यूक्रेन की मदद के लिए नहीं आगे आ रहा, तो इसकी वजह भी जान लीजिए। पुतिन ने उस सीक्रेट फाइल में साइन कर दिए हैं जिसके मुताबिक अगर यूक्रेन की मदद के नाम पर कोई देश रूस पर हमला करता है तो मास्को में डिजिटल आदेश तैयार है और एक क्लिक में ही दुश्मन देश पर रूसी गोले बरसने शुरू हो जाएंगे।
इसी तबाही के डर से अमेरिका और नाटो देश केवल बयानबाजी कर रहे हैं और पुतिन अपनी ठोस वार प्लानिंग के साथ आगे बढ़ रहे हैं। रूस ने यूक्रेन के तेल डिपो में धमाके कर उस सप्लाई को लगभग काट दिया है जिससे उसके टैंकों को तेल की सप्लाई होती है। यानी यूक्रेनी टैंक बिना तेल के वार जोन में कबाड़ से ज्यादा नहीं रह जाएंगे। रूसी हमले में बैलिस्टिक मिसाइलों का भी इस्तेमाल कर रहा है। कीव में सुबह 2 बैलिस्टिक मिसाइलों से पावर प्लांट को तबाह कर दिया गया। रूसी विमानों के हमले में यूक्रेनी सेना के कई टैंक भी तबाह हो गए हैं। राजधानी कीव के पास रूस ने यूक्रेन के मिलिट्री बेस को भी तबाह कर दिया है। रूसी हमले में यूक्रेन के सैन्य बलों को भी बड़ा नुकसान होने की खबर है, जबकि यूक्रेन ने दावा किया है कि उसने रूस के करीब 50 सैनिकों को मार गिराया है। रूसी सेना ने यूक्रेन की राजधानी कीव और दूसरे शहरों में बड़े बड़े सिविलियन ठिकानों को भी टारगेट किया है, ताकि अगर वहां सेना ने शरण ली हो तो उसे भी तबाह कर दें। अब खबर है कि रूसी सेना यूक्रेन की राजधानी कीव में घुस चुकी है। रूसी टैंक भी कीव के बेहद करीब तक पहुंच गए हैं। रूसी हमले में यूक्रेन में हाहाकार मच गया है। सिविलियन ठिकानों पर बमबारी के बाद लोग शहर छोड़कर भाग रहे हैं। जरूरी सामान की खरीदारी के लिए सुपरमार्केट में अफरा तफरी मची है। सड़कों पर गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हैं, जो सबूत हैं कि यूक्रेन के लोग डरे हुए हैं और जान बचाने के लिए भाग रहे हैं। हजारों लोगों ने मेट्रो स्टेशन और सबवे के नीचे शरण ली है ताकि रूसी बमवर्षक विमानों से जान बचाई जा सके। Bureau report, Zee Media.
आखिर रूस ने यूक्रेन पर हमले का फैसला क्यों किया? कह सकते हैं कि इसके पीछे अमेरिका और नाटो देशों की रूस को घेरने की रणनीति है। साल 1991 में रूस के डिसइंटीग्रेशन के बाद अमेरिका रूस से निकलकर अलग वजूद में आए देशों को लगातार नाटो का सदस्य देश बना रहा था और अब अमेरिका ने भी यूक्रेन का नंबर लगा दिया। क्या है पूरा मामला, समझने के लिए चलते हैं न्यूज रूम से मेरी सहयोगी प्रिया के पास।
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से आपने बताया है कि कैसे अमेरिका लगातार ये कोशिश कर रहा था कि रूस के आसपास के जिस तरीके से हम बता रहे हैं, देखिए आप ग्राफिक्स के जरिए आपको समझाते हैं। यहाँ पे यहाँ एस्टोनिया जो 2004 में रूस से अलग हो गया था और नाटो के विस्तार से पुतिन भड़के हैं और इस वजह से इन तमाम, और इसके अलावा देखिए यहां अगर हम बात करें लातविया की, ये भी 2004 में जो तीन देश हम बता रहे हैं, देखिए रूस के 15 टुकड़े उस वक्त हो गए थे 1991 में, और जो 15 देश बने थे उसके अलावा ये तीन देश कैसे एक के बाद एक नाटो का हिस्सा होते चले गए थे और लिथुआनिया के बाद अब यूक्रेन बचा हुआ था। और यूक्रेन भी अगर अमेरिका लगातार ये कोशिश कर रहा था, अगर ये नाटो देश में शामिल हो जाता, उसका हिस्सा हो जाता, तो आप सोचिए रूस का जो वजूद है वो पूरी तरीके से खतरे में आ जाता और पश्चिम तरीके से जो पश्चिमी यहाँ तट है रूस का वो पूरा घिर जाता और इस वजह से उसे अपने अस्तित्व की लड़ाई को वो आगे बढ़ा रहा है।
मैं जाऊं?
और इसीलिए सिर्फ नाटो कंट्रीज जितनी भी हैं वो सारे इस पूरे मामले को देख तो रही हैं, बयानबाजियां कर रही हैं, लेकिन किसी भी तरीके से कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है। और खास करके अमेरिका, देखिए किस तरीके से रूस जो है इन नाटो देश से घिरा हुआ है और ये पहले रूस का हिस्सा हुआ करते थे। आपको बता दें कि अभी तक 30 देश ऐसे हैं जो नाटो का हिस्सा है और उनमें से चूंकि अभी रूस को आप देखिए हर तरफ से ये घिरा हुआ है इन देशों से, और इस वजह से अपने वजूद की लड़ाई इस वक्त जो रूस है वो लड़ रहा है और इतना आक्रामक नजर आ रहा है। और अमेरिका की चुप्पी, जो बाइडेन की चुप्पी, ये सीधे सीधे दिखाती है। और इसके पहले जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा कि you are genius Joe Biden, आप समझिए कि किस संदर्भ में ये दिया गया बयान था। और आखिरकार अमेरिका इस पूरे हरकत पे जब वो देख रहा है कि रूस किस तरीके से यूक्रेन में तबाही मचा रहा है, इसके बावजूद भी अभी चुप्पी साधे हुए है, कोई भी एक्शन नहीं ले रहा है, क्योंकि इसके शह पे अगर ये यूक्रेन जो है नाटो का हिस्सा हो जाता तो फिर आप समझिए पश्चिम तरीके से, यानी कि जो पश्चिमी पूरा इलाका है रूस का वो कैसे घिर जाता और रूस के लिए ये मुसीबत थी। माधुरी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, क्योंकि नाटो देश जिसमें 30 सदस्य आते हैं और जिनका लीडर अमेरिका है वो अभी तक चुप है। ब्रेक के बाद रूस का वो सीक्रेट भी बताएंगे जो यूक्रेन की तबाही का कारण बनेगा। की सरजमीन पर तीसरे विश्व युद्ध ने दस्तक दे दी। रूस ने यूक्रेन पर जबरदस्त हमला किया है। रूस ने एक ही साथ जल, थल और आकाश तीनों जगहों से यूक्रेन पर हमला कर दिया। यूक्रेन की राजधानी कीव के अलावा खार्किव, खेमसन, ओडेसा समेत करीब 1.5 दर्जन ऐसे शहर हैं जिसमें रूस ने हवाई हमले और मिसाइलें दागी हैं। बड़ा सवाल ये कि क्या अमेरिका और नाटो के देश यूक्रेन की मदद करेंगे? मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको बता दूं कि अमेरिका और नाटो के देश पिछले एक महीने से रूस को धमका रहे थे कि अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो अंजाम बुरा होगा। लेकिन आखिरकार जब रूस ने ऐसा कर ही दिया तो आर्थिक प्रतिबंध से आगे बात अब तक नहीं बढ़ पाई है। आप सोचिए ना, यूक्रेन पर हमले के बाद क्या है वैश्विक हालात, इस रिपोर्ट के जरिए जरा देखने की कोशिश कीजिए।
यूक्रेन पर बमबारी, अमेरिका की गद्दारी, विश्वयुद्ध की लहर, जिंदा होगा हिटलर। रूस ने दौड़ाया तो अमेरिका बौखलाया, चीन-रूस साथ, अमेरिका का विनाश। यूक्रेन पर रूस के हमले से पहले अमेरिका और नेटो के देशों ने ऐसा भौकाल बनाया था मानो रूस के हमला करते ही वे रूस का धुआं धुआं कर देंगे। पर यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद अमेरिका समेत नेटो के तीसों देश देख लेंगे नहीं छोड़ेंगे, प्रतिबंध लगाएंगे वाली भाषा पर उतर आए हैं। रूस यूक्रेन पर जल, थल और आसमान से भयानक हमले कर रहा है और यूक्रेन अपने ही दम पर जितना मुमकिन है रूस का मुकाबला कर रहा है। नेटो के चक्कर में मारा गया यूक्रेन। अब आपके लिए ये जानना जरूरी है कि रूस ने आखिरकार अपने पड़ोसी यूक्रेन पर विनाशक हमला क्यों शुरू कर दिया है, क्योंकि अमेरिका यूक्रेन को नेटो का 31वां मेंबर देश बनाने की पूरी तैयारी कर चुका था और अगर यूक्रेन भी नेटो का मेंबर देश बन जाता तो भविष्य में अमेरिका रूस को चारों ओर से घेर लेता और रूस के वजूद को ही मटियामेट कर देता। तो इससे पहले कि अमेरिका यूक्रेन को नेटो का 31वां मेंबर देश बनाता, रूस ने महाविनाशक हमला यूक्रेन पर कर दिया। कमाल देखिए कि यूक्रेन को नेटो की मंडली में शामिल करने की बेचैनी में अमेरिका ने रूस को हमले का बहाना दे दिया और जब हमला हो गया तो अमेरिका और नेटो के देश मदद करने की बजाय आपात बैठक कर रहे हैं। अब तक मदद के लिए नेटो का एक भी देश सामने नहीं आया है। जिस हमले को रूस डंके की चोट पर अंजाम दे रहा है, उसी हमले के लिए अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन रूस को जिम्मेदार ठहराने की कूटनीतिक खानापूर्ति कर रहे हैं।
Скажіть, будь ласка. Свое жилье должны покидать. Что это такое?
उधर रूस के राष्ट्रपति vladimir putin ने धमकी भरे लहजे में ऐलान कर दिया है कि यूक्रेन के रास्ते में जो भी आएगा उसका अंजाम बहुत बुरा होगा।
На совести правящего на территории Украины режима.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию.
Vladimir Putin जो कह रहे हैं डंके की चोट पर कह रहे हैं, जो कर रहे हैं डंके की चोट पर कर रहे हैं। और यूक्रेन को युद्ध की आग में झोंक कर नेटो क्या कह रहा है ये भी जान लीजिए। यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद बुलाई आपात बैठक में नेटो के सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने कहा कि नेटो यूक्रेन के साथ मजबूती के साथ खड़ा है। नेटो के सदस्य देश रूस पर गंभीर प्रतिबंध लगा रहे हैं। नेटो के सदस्य देश आपसी तालमेल के साथ रूस पर जबरदस्त आर्थिक पाबंदी लगा रहे हैं। चीन ने अमेरिका को धमकाया। जरा सोचिए कि यूक्रेन को इस वक्त सैन्य सहायता की आपात जरूरत है और ऐसे वक्त में नेटो के देश रूस पर आर्थिक पाबंदी लगाने का ऐलान कर रहे हैं। मतलब साफ है कि अमेरिका की अगुवाई में नेटो के देशों ने यूक्रेन को उसके हाल पर छोड़ दिया है। रूस के आगे अमेरिका के सरेंडर को देखते हुए चीन ने भी बहती गंगा में हाथ धोने की कोशिश की है। चीन ने अपने सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स के हवाले से रूस के समर्थन में बयान जारी करते हुए अमेरिका को धमका भी दिया है। एक तरफा पाबंदी लगाना कभी भी किसी वैश्विक समस्या का समाधान नहीं हो सकता। अमेरिका इस बात का ध्यान रखे कि रूस और यूक्रेन के मामले में दखल देते हुए अगर उसने चीन या फिर किसी दूसरे सहयोगी देश को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो उसे गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे। यूक्रेन को भारत से मदद की आस। अमेरिका की अगुवाई वाले नेटो देशों की इस बेरुखी को देखते हुए यूक्रेन ने अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दखल की अपील की है।
India is the powerful global player. You know that you have special, privileged, strategic partnership with Russia. I don't know how many world leaders Putin may listen to, but the status of Modi ji makes me hopeful that in case of his strong voice, Putin at least should think over.
उधर भारत ने यूक्रेन रूस के बीच छिड़े जंग को लेकर अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी है। भारत ने साफ कर दिया है कि अगर जल्द इसका समाधान नहीं निकाला गया तो आने वाले दिनों में दुनिया बहुत बड़े संकट से घिर जाएगी। उधर रूस के राष्ट्रपति ने हिंदुस्तान को अपना अच्छा दोस्त बताते हुए भरोसा जताया है कि हिंदुस्तान कभी भी रूस के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाएगा। Bureau report, Zee Media.
World war के पहले दिन रूस के हाथों पिटे यूक्रेन ने अब जंग को और लंबा खींचने का प्लान बनाया है। इसके लिए यूक्रेनी सेना ने अपने देश में फंसे विदेशी छात्रों को शील्ड बनाने का फैसला किया है। मैं हिंदुस्तान की बेटी आज आपको यह बता दूं कि क्यों छात्रों को शील्ड बनाना चाहता है यूक्रेन। अमेरिका ने यूक्रेन का भरोसा तोड़ा और जब रूस ने हमला किया तो उसे अकेला छोड़ दिया। मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको बताती हूं कि अमेरिका अपने फायदे के लिए हमेशा ऐसा करता आया है। भारत की यूक्रेन और रूस की जंग में बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है। दुनिया की नजरें प्रधानमंत्री मोदी पर हैं कि वो अपना करिश्मा दिखाएंगे और जंग को जल्द ही खत्म भी करवाएंगे।
कल का सूरज नहीं देखेगा यूक्रेन, कीव पर फहराएगा रूसी झंडा। बाइडेन के वादे पर मरा यूक्रेन। 8 साल पहले ही अगर यूक्रेन ने सबक ले लिया होता तो आज उसके लाखों लोगों को आंसू नहीं बहाने पड़ते। 27 फरवरी 2014 को ही जब रूस ने क्रीमिया को यूक्रेन से जबरिया हड़प लिया था, तब भी अमेरिका अपने वादे पर खरा नहीं उतरा था। काले सागर में मामूली टक्कर के अलावा रूस और ब्रिटेन ने कुछ नहीं किया था। 8 साल बाद भी वही हुआ जब रूसी विमानों ने कीव पर हमला कर दिया और पुतिन की टैंक सेना यूक्रेन में घुसने लगी।
तब भी अमेरिका ने दगा दे दिया। चारों तरफ से ठगे गए यूक्रेन को अब प्रधानमंत्री मोदी से आस है कि वो युद्ध के हालात को बदलेंगे और मुश्किल वक्त में यूक्रेन की मदद करेंगे। यूक्रेन ने प्रधानमंत्री मोदी से मदद मांगते हुए कहा है कि आपका रसूख है, पुतिन से बात करें और हमारी मदद करें। भारत ने कूटनीतिक प्रयास भी शुरू कर दिए हैं, लेकिन तब तक यूक्रेन में बहुत तबाही हो चुकी होगी। उसके 30 शहरों में रूसी बमवर्षक विमानों ने ऐसा कहर ढाया है कि उससे उबरने में यूक्रेन को सालों लगेंगे। ऐसा पहली बार नहीं है जब अमेरिका ने किसी को धोखा दिया है। कुछ महीने पहले की ही तो बात है, काबुल को कसाईयों के हाथों सौंपकर अमेरिका वहां से भाग निकला था। इसके बाद तालिबान ने अफगानिस्तान में जो तबाही मचाई थी, उससे उस देश की आवाम की सिसकियां अब तक बंद नहीं हुई हैं, लेकिन अमेरिका को कोई फर्क नहीं पड़ता। अमेरिका का हाथ शैतान के साथ, रूस से बदले के लिए तालिबान बनाया, अलकायदा के लादेन को भस्मासुर बनाया। सुपर पावर अमेरिका ऐसा मुल्क है जो अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकता है। अफगानिस्तान से रूस को आउट करने के लिए उसने पाकिस्तान की मदद से तालिबान को खड़ा किया और फिर अलकायदा के भस्मासुर ओसामा बिन लादेन को भी पैदा किया। लेकिन जब उसी के पैदा किए हुए भस्मासुर अमेरिका के ही दुश्मन बन गए तो उन्हें मिटाने के लिए अफगानिस्तान के बम बारूद से चीथड़े उड़ा दिए। पुतिन के पंजे में इमरान, रूस के साथ चालबाज चीन। अब हालात बदल चुके हैं। अमेरिका का पिट्ठू पाकिस्तान इस वक्त पुतिन के पंजे में है। जब यूक्रेन पर तबाही के बम बरस रहे हैं, तब इमरान खान मास्को में मौसम का मजा ले रहे हैं और यूक्रेन युद्ध में चीन भी खुलकर रूस के साथ खड़ा है। ये हालात भारत के लिए चुनौतीपूर्ण हो सकते हैं। हालांकि रूस के साथ भारत के रिश्ते बहुत मजबूत हैं, लेकिन चीन पाकिस्तान की शातिर चालबाजी से कश्मीर और अरुणाचल में भारत को चौकन्ना रहना होगा। विदेशी छात्रों की जान आफत में, यूक्रेन बैटलफील्ड विदेशी छात्रों की शील्ड। इस बीच यूक्रेन से बेहद खतरनाक खबर आई है। वहां फंसे हजारों विदेशी छात्रों को यूक्रेन शील्ड बनाकर अपनी जान बचाना चाहता है। यूक्रेन की प्लानिंग ये है कि विदेशी छात्रों को बंधक बनाकर उन्हें रूसी सेना के सामने खड़ा कर दिया जाए और पीछे से यूक्रेन की सेना वार करे।
इसी वजह से भारत में उन बच्चों के माता पिता की जान सूखी जा रही है जिनके बच्चे यूक्रेन में फंसे हुए हैं।
हमें वहाँ पर तनावपूर्ण माहौल के बारे में पता चला तो सभी फैमिली मेम्बर्स ने यह डिसाइड किया कि तुरंत वहाँ से टिकट करा के घर वापस बुला लिया जाए।
केजीबी का जासूस नया तानाशाह, रूसी तानाशाह को आया सोवियत का सपना। 1999 में जब पुतिन पहली बार रूस के प्रधानमंत्री बने थे, तभी उन्होंने ठान लिया था कि सोवियत यूनियन वाला जलवा दोबारा हासिल करेंगे। 3 दशकों तक 5-5 अमेरिकी राष्ट्रपतियों के साथ डील करने वाले पुतिन ने अच्छी तरह भांप लिया था कि बाइडेन जंग में नहीं कूदेंगे। इसीलिए उन्होंने चीन को अपने पाले में करने के बाद यूक्रेन पर हमला कर दिया और पाकिस्तान की सरजमी अमेरिका इस्तेमाल न कर पाए, इसके लिए इमरान खान को मास्को में बुलाकर बिरयानी खिला दी। भूखे पाकिस्तान को बिरयानी खिलाकर पुतिन ने अमेरिका के पेट से मानो पूरी रोटी निकाल ली है। अमेरिका कसमसा रहा है, लेकिन केजीबी के पुराने जासूस के पैंतरों से इस कदर उलझन में है कि उसकी हालत 2 कदम आगे और 4 कदम पीछे वाली हो रही है। घुड़सवारी और तैराकी के शौकीन पुतिन बचपन से इरादों के पक्के हैं। अब उन्होंने यूक्रेन को रूस में शामिल करने का इरादा बना लिया है, तो मुश्किल है कि उससे हटें। Bureau report, Zee Media.
और इसी के साथ राष्ट्रवाद में आज के लिए इतना ही। कल फिर से मिलेंगे तय वक्त पर, तब तक के लिए देखते रहिए ज़ी हिंदुस्तान, रोजाना रात 9 बजे मेरे साथ राष्ट्रवाद।